एक ऐसा आयोजन जिसमें तकरीबन 52 गांव के खिलाड़ी भाग लेते हैं। लगभग 100 के आसपास टीमें होती है। अलग अलग बहुत सारे कोर्ट बनाए जाते हैं जिसमें कि 3 पद्धति पर मुकाबले होते हैं। कमाल की बात यह है कि सुबह 9 बजे से लेकर देर रात 1 बजे के आसपास तक ये मुकाबले चलते हैं, मगर दर्शकों का उल्लास और आनंद कहीं कम नहीं होता है। खिलाड़ियों का जोश पूरे दिन एक जैसा बना रहता है। समाज जन लगातार अपनी पूरी मजबूती के साथ वहाँ ड्यूटी निभाते दिखाई देते हैं। युवा अपने अपने जिम्मेदारियों को बड़ी जिम्मेदारी के साथ निभाते हैं। तो साथ ही फिर वो चाहे सुबह 9 बजे का जिक्र करें या फिर देर रात 1 से 2 बजे का जिक्र करें, व्यवस्थाओं में कहीं कोई कमी नज़र नहीं आती है। मैं यह बात 24 श्रेणी पालीवाल समाज द्वारा हर साल होने वाली वॉलीबॉल प्रतियोगिता की कर रहा हूं, जो इस वर्ष बड़ी मोरवड़, छोटी मोरवड़ और धर्मेटा के सानिध्य में उनके सहयोग के द्वारा कल संपन्न हुई। एक बेहतरीन स्वरूप में ये प्रतियोगिता हुई। उस प्रतियोगिता के और पहलुओं तक आपको पहुंचाऊंगा, मगर उसमें जो निचोड़ निकला है, जो विजेता निकले हैं, उसमें 3 अलग अलग वर्ग थे। एक अंडर 19 वर्ग था जिसमें कि स्मैशिंग, 2 पद्धतियों पर वॉलीबॉल खेला जाता है, शूटिंग और स्मैशिंग। तो उसमें स्मैशिंग पद्धति में अंडर 19 में झालों की मदार विजेता रही और उपविजेता रही ओडन। दूसरा जो वर्ग था, इसमें शूटिंग वर्ग को मैं आखिर में रख रहा हूं क्योंकि वहां पर एक सरप्राइज है बहुत बेहतरीन। स्मैशिंग वर्ग जो प्रतियोगिता थी सीनियर वर्ग की, उसमें विजेता साकरोदा और उपविजेता मंडा। साकरोदा यकीनन बहुत बढ़िया खेली। मैं कल खुद भी वहां सेमीफाइनल मुकाबले में बना हुआ था जो गांव गुड़ा और साकरोदा के बीच हुआ था। बहुत बेहतरीन तरीके से ये मुकाबला वहां पर होता दिखाई दिया और फाइनल में मंडा बनाम साकरोदा के बीच मुकाबला हुआ जिसमें साकरोदा विजेता रही। और एक श्रेणी और थी जो कि शूटिंग पद्धति की थी, मगर उसमें विशेष जिक्र उस पद्धति के विजेता का, उस शैली के विजेता की टीम रही है केलवा। और कमाल की बात यह है कि केलवा की जो टीम विजेता रही है वो टीम लगातार 7 बार से इस आयोजन में, इस प्रतियोगिता में विजेता रह रही है। ये अपने आप में बहुत बेहतरीन बात होती है। और ये एक यहाँ से एक और निचोड़ निकलता है कि अगर इस प्रकार के अवसर मिलते हैं, खिलाड़ियों को इस प्रकार के मंच प्रदान किए जाते हैं, तो खिलाड़ी से खिलाड़ी जुड़ता है, टीमें बेहतर से बेहतरीन बनती है और फिर सफलताओं के क्रम साथ साथ बार तक जारी रहते हैं। और इस पद्धति में मोरवड़ जो कि आयोजक भी थी, वो उपविजेता रही है। तो कुल मिलाकर एक बेहतरीन टूर्नामेंट जिसका शुभारंभ कल सुबह बहुत शानदार तरीके से किया गया, बहुत बेहतरीन तरीके से मंच सजाया गया था और उसमें मुख्य अतिथि के तौर पर राजसमंद पुलिस अधीक्षक मनीष त्रिपाठी पहुंचे थे। न केवल उन्होंने खिलाड़ियों को मोटिवेट किया, खिलाड़ियों से मिले, बल्कि कहीं ना कहीं वॉलीबॉल के उस मैदान में अपने हाथ भी आजमाते वो दिखाई दिए। कहीं ना कहीं खिलाड़ियों के लिए यह भी एक प्रेरणा की तरह निकलता है। और जिस तरह से लोग उसमें जुटते हैं, वो अपने आप में अद्भुत होता है। फिर चाहे समाज के जो मुखिया हैं, अध्यक्ष हैं मांगीलाल जी, वो लगातार उन व्यवस्थाओं का जायजा लेते हैं और उसके बाद अलग अलग जितने भी समाज के लोग होते हैं, फिर उनमें संरक्षक मोहनलाल जी की बात कर ली जाए, चुनीलाल जी ओडन, देवीलाल जी मंडा, गिरिजा शंकर जी, खुमान लाल जी भैंसा कमेड़, और ये तमाम जो अलग अलग चेहरे, मतलब नामों की एक पूरी की पूरी लिस्ट है, वो अपने आप में इस पूरे के पूरे आयोजन की सफलता की कहानी कह देती है। और जब इतने नाम आते हैं और उस नाम के बावजूद जब आयोजन मंडल का जिक्र आता है तो वो सिर्फ इतना सा लिखते हैं कि आयोजन छोटी मोरवड़, बड़ी मोरवड़ और धर्मेटा के माध्यम से हुआ, कहीं किसी नाम का जिक्र नहीं होता। तो आप समझ सकते हैं कि इस आयोजन के लिए समाज कितनी शिद्दत से जुड़ा हुआ रहता है। तो तमाम ये आयोजन कल बड़े बेहतरीन स्वरूप में हुआ, बहुत अच्छी व्यवस्थाओं के बीच हुआ, बड़ी अच्छी मान और सम्मान की वहाँ तमाम स्वरूप और तमाम पहलू देखे गए और इस बीच खिलाड़ियों का जोश अपने आप में अद्भुत था, बेहतरीन था। और इन वैसे भी राजसमंद में जिस प्रकार से वातावरण चल रहा है, सामाजिक स्तर पर वैवाहिक सम्मेलन हो रहे हैं, सामाजिक स्तर पर खेलकूद प्रतियोगिता का आयोजन हो रहा है, सामाजिक स्तर पर धार्मिक से लेकर सामाजिक तक अलग अलग जो इस प्रकार के कार्यक्रम हो रहे हैं, यकीनन ये कहीं ना कहीं समाज को एक दूसरे से जोड़ने का कार्य करेंगे, कहीं ना कहीं युवाओं को एक बेहतर मंच प्रदान करने का कार्य करेंगे। जुड़े रहें राजसमंद एक्सप्रेस से। धन्यवाद।